नमस्कार, मैं हूं आपके साथ कीर्ति अरोड़ा और आप देख रहे हैं TV9 Punjab, Haryana, Himachal और जम्मू कश्मीर। एक पिता ने अपनी बेटी को उसके बर्थडे पर ऐसा गिफ्ट दिया जिसकी चर्चा खूब हो रही है। बेटी के 18वें जन्मदिन पर पिता अमित शर्मा ने उसके लिए चांद पर जमीन खरीदी है। जी हां, अमित शर्मा हिमाचल प्रदेश के हमीरपुर शहर के वार्ड नंबर 5 के निवासी हैं। वहीं पिता के सरप्राइज गिफ्ट पर बेटी तनिषा बहुत खुश है। इसी महीने के 8 अगस्त को तनिषा का जन्मदिन था। तनिषा को खुद यकीन नहीं था कि उसके पापा उसे इस बार बर्थडे पर ऐसा गिफ्ट देंगे। दरअसल अमित कुमार ने चांद पर बेटी के लिए 1 हेक्टेयर जमीन खरीदी है। जमीन की खरीद के लिए उन्होंने अमेरिका के लॉस एंजलिस की लूना सोसाइटी इंटरनेशनल से संपर्क साधा था। बताया जा रहा है कि जमीन को खरीदने के लिए अमित को 300 डॉलर खर्च करने पड़े हैं। इस मौके पर एडवोकेट अमित शर्मा का कहना है कि बेटी के लिए कुछ अलग करने की चाहत से उन्होंने चांद पर जमीन खरीदने का निर्णय लिया है। इस निर्णय को लेने के पीछे उसका लक्ष्य यही था कि उसकी बेटी उसके तोहफे को याद रखे। अमित का कहना है कि छोटी बेटी के जन्मदिन पर उन्होंने अपने शरीर के 8 अंग दान करने का निर्णय लिया था। अमित के मुताबिक इस साल तनिषा अपने बर्थडे पर घर पर मौजूद नहीं थी क्योंकि वो चंडीगढ़ में पढ़ाई कर रही हैं, लेकिन बेटी को तो कोई गिफ्ट देना ही था, इसलिए ऐसा गिफ्ट देने का प्लान किया गया जिसको देखकर वो भी गर्व महसूस करे और वो जब तक चांद को देखेगी तो ज़रूर कहेगी कि मेरी भी ज़मीन वहाँ पर है। अमित शर्मा के मुताबिक चांद पर ज़मीन खरीदना इतना भी आसान नहीं है, इसलिए उन्होंने लूना सोसाइटी इंटरनेशनल को 4 जुलाई को ही एक आवेदन दिया था। इसके लिए लूना सोसाइटी को एक ईमेल किया गया और पैसे भी ईमेल के जरिए ही उन्हें भेजे थे। हालांकि वकील अमित ने ये उम्मीद जताई है कि आने वाले समय में लोग चांद पर जरूर जाएंगे और वहां रहना शुरू करेंगे। ऐसे में उनकी बेटी भी आसानी से वहां पर अपनी ज़मीन पर घर बनवा सकती है। बेटी के लिए कुछ अलग करने की चाह में उन्होंने चांद पर 8 कनाल ज़मीन खरीदी है। खरीदी गई ज़मीन के दस्तावेज भी लॉस एंजल्स के इंटरनेशनल लूनर land अथॉरिटी की तरफ से अमित शर्मा को भेज दिए गए हैं। अमित शर्मा की बेटी तनिषा शर्मा चंडीगढ़ में प्लस टू की पढ़ाई के बाद कोचिंग ले रही है। तनिषा के 18वें जन्मदिन पर पिता ने बेटी को अनूठा तोहफा दिया है। बेटी तनिषा भी अपने 18वें जन्मदिवस पर पिता से गिफ्ट पाकर बहुत खुश है।
चंद्रमा पर जीवन की संभावना को लेकर हमेशा बहस चलती रही है। इस बीच चांद पर जमीन की रजिस्ट्री भी चर्चा का हमेशा विषय रही है। अब सवाल यही है कि चांद पर किस देश का मालिकाना हक है। यदि किसी का नहीं तो धरती पर रह रही कुछ कंपनियां चांद पर जमीन कैसे बेचने का दावा कर रही हैं। चांद पर जमीन खरीदने वालों में कई बड़ी हस्तियों के नाम भी सामने आ चुके हैं। इनमें कई उद्योगपति हैं तो कई फिल्मी सितारे भी। अंतरिक्ष यानी चांद, सितारे और अन्य वस्तुएं किसी भी देश के अधीन नहीं आती। अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष कानून के आधार पर चांद पर जमीन खरीदना कानूनी तौर पर मान्य नहीं है। हालांकि कुछ कंपनियां ये दावा करती हैं कि कानून देशों को अधिकार जताने से रोकती है, ना कि नागरिकों को। इसलिए व्यक्तिगत तौर पर कोई भी व्यक्ति चांद पर कानूनी रूप से जमीन खरीद सकता है। मीडिया रिपोर्ट की माने तो लूना सोसाइटी इंटरनेशनल और इंटरनेशनल ल्यूनर लैंड्स रजिस्ट्री ऐसी कंपनियां हैं जो चांद पर जमीन बेचने का दावा कर रही हैं। दिवंगत बॉलीवुड अभिनेता सुशांत सिंह राजपूत भी चांद पर जमीन का एक टुकड़ा खरीद चुके हैं, जबकि शाहरुख खान को ऑस्ट्रेलिया में रहने वाले उनके एक फैन ने चांद पर जमीन खरीद कर गिफ्ट की थी। ल्यूनर रजिस्ट्री डॉट कॉम के मुताबिक चांद पर एक एकड़ जमीन की कीमत यूएसडी 37.50 यानी करीब तीन हजार पचहत्तर रुपये है। जब जमीन की कीमत तय है तो सवाल ये भी उठता है कि आखिर चांद का मालिक है कौन। आउटर स्पेस ट्रीटी 1967 के मुताबिक अंतरिक्ष के किसी भी ग्रह या फिर चांद पर किसी भी एक देश का व्यक्तिगत अधिकार नहीं है। चांद पर बेशक किसी भी देश का झंडा लगा हो, लेकिन चांद का मालिक कोई नहीं बन सकता। आपको ये वीडियो कैसे लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलें। नमस्कार।